अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to Yasir Ali classes channel. आज मैं बीए वाले बच्चों से मुखातिब हूँ, ठीक है। बीए वाले बच्चों के लिए हम कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं। आज हम उन क्वेश्चंस को करेंगे। ये एक टेस्ट सीरीज समझ लीजिए आप लोग। जिनको ये क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, वो सबसे पहले क्या करे, डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा बेटा, वो जाकर खुद सॉल्व करे। ये हंड्रेड क्वेश्चंस हैं इंडो इस्लामिक और कल्चर के, ठीक है, इंडियन कल्चर के, या aligarh मूवमेंट के भी कुछ क्वेश्चंस मैंने इसमें डाले हैं। वो इन हंड्रेड, ये हंड्रेड क्वेश्चंस का सेटअप है बेटा, इसको पहले आप खुद से करें, ठीक है, ये वीडियो देखने से पहले, और फिर आप मेरी वीडियो देखें, उसको चेक करें, अपने आंसर्स को चेक करें। इसमें ज़रूर कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनके आंसर्स ठीक नहीं, वो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर, ठीक है। या फिर आप ऐसा करें, पहले इसमें पढ़ लें, मेरे साथ साथ चलें, उसके बाद फिर एक बार खुद से ये सारे क्वेश्चंस अपने आप से लगा कर देखें, ठीक है। अच्छा, ज़्यादा ब्रीफ डिस्कशन अब हम नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास वक्त इतना नहीं बचा, सिर्फ हम लोग जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। लेकिन जो क्वेश्चंस हैं इसमें वो आप लोगों को सारे रट जाने चाहिए बिल्कुल, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं टिप्स पर होने चाहिए आपके। अब हम Yasir Ali classes के चैनल पर ये स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है बेटा। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें आप देखेंगे, who did destroy the seat of Naqshbandi order in Sirhind. अब थोड़ा सा रिकैप करेंगे हम लोग। मुगल सल्तनत जब मैंने पढ़ाया था तो उसमें बताया था बेटा, अकबर का दीन इलाही जो था उसको तबाह बर्बाद करने वाले शख्स जो थे और उसको नेस्त नाबूद करने वाले शख्स कौन थे? शेख अहमद सिरहिंदी। ये अकबर के पोर्शन में मैं पढ़ा चुका हूँ, जिसने नहीं देखा है वो मेडिवल इंडिया में जाकर अकबर खोले, ठीक है। उसमें एक शख्स थे शेख अहमद सिरहिंदी, जिनको मुजद्दिद अल फिसानी भी कहा जाता है, जिन्होंने दीन इलाही की अकबर के जो मज़हब जो नया ईजाद किया था उसकी धज्जियाँ उड़ा कर रख दी थी। वो उनका नाम क्या था बेटा? शेख अहमद सिरहिंद। सिरहिंद एक जगह है पंजाब की। अच्छा, वो किस ऑर्डर से ताल्लुक़ रखते थे? तो बेटा मैं आपको बता चुका हूँ सूफी मूवमेंट में कि चार ऑर्डर होते हैं, कादरिया, चिश्तिया, सोहरवर्दिया और नक्शबंदिया। तो ये नक्शबंदी ऑर्डर से थे। अब यहाँ पर पूछा गया है कि सिरहिंद में नक्शबंदी की सीट को किसने डिस्ट्रॉय किया था? तो बेटा सिरहिंद है पंजाब में, तो जाहिर सी बात है ये काम किसका किया धरा था? सिख कम्युनिटी का किया धरा था। तो फर्स्ट वाले का बेटा आंसर क्या आएगा? सिख आएगा। क्लियर है। दूसरी हम बात करते हैं, ऐसी थोड़ा थोड़ा देखेंगे ऊपर ऊपर से। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी पास्ड अवे। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन बेटा 1209 में आप इस दुनिया फ़ानी से रुखसत फरमा गए, ठीक है, 1209। नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे कि the Anglo Arabic college was establish, ये हम छोड़ देंगे। उसके बाद सल्तनत पीरियड इन इंडिया। सल्तनत पीरियड से मतलब बेटा यहाँ दिल्ली सल्तनत की बात हो रही है। तो दिल्ली सल्तनत का पहला बादशाह कौन है? कौन सा है? बता चुका हूं, स्लेव डायनेस्टी में जो फर्स्ट किंग है दिल्ली सल्तनत का, उसका नाम क्या है बेटा? कुतुबुद्दीन ऐबक। ये स्लेव थे मोहम्मद गौरी के। तो इनका जो पीरियड था वो बेटा था 1206।
1206 से 1210 तक किसका पीरियड रहा है? स्लेव डायनेस्टी के पहले किंग और दिल्ली सल्तनत के पहले किंग कुतुबुद्दीन ऐबक का। और 1526 तो लास्ट डायनेस्टी किसकी थी बेटा? लोधी डायनेस्टी थी, और लोधी डायनेस्टी का लास्ट किंग था इब्राहिम लोधी, जिसको बैटल ऑफ पानीपत या फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत पे बाबर ने हराया था, जिसकी वजह से दिल्ली सल्तनत का एंड हो गया और फिर मुगल एम्पायर हिंदुस्तान में स्टेब्लिश की गई। किसने की बेटा? बाबर ने। किसको मारकर? इब्राहिम लोधी को। इब्राहिम लोधी का सेशन कब खत्म हो गया? 1526 में। Qutub Minar in Delhi is located next to Jama Masjid, Masjid Quwwatul Islam बेटा इसका आंसर ए है, ठीक है। कैसे आपको बता चुका हूं बेटा, देखो ये जो कुतुब मीनार है, ये कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स जिसको हम बोलते हैं, कुतुब मीनार है मान लीजिए, यहां पर है बेटा मॉस्क। मॉस्क कौन सी है? कुव्वतुल इस्लाम, और इसी के बराबर में एंट्रेंस डोर है। ये कौन सा एंट्रेंस डोर है? अलाई दरवाजा। अलाई दरवाजा was built by, was built by किसने बनवाया था? अलाउद्दीन खलजी ने बनवाया था। कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क किसने बनवाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और कुतुब मीनार भी किसने बनवाई थी? Qutubuddin Aibak, in the name of Sufi saint Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki रहिमहुल्लाह ताला। नेक्स्ट बात करेंगे who was the editor of Hamdard. तो हमदर्द के बेटा जब एडिटर की बात आती है तो आते हैं हकीम मोहम्मद सैद। ये सैद नहीं है, ऐसे आईडी इंग्लिश वाला सैद। उसके बाद आता है who among the following is not a compiler of हदीस। किसने हदीस को कंपाइल नहीं किया, जमा नहीं किया? तो बेटा देखो इमाम मालिक की हम पढ़ चुके हैं कि इमाम मालिक की पहली हदीस यानी द फर्स्ट हदीस was compiled by Imam Malik रदियल्लाहु अन्हु in the name of Muwatta Imam Malik. इमाम मालिक ने दुनिया की पहली हदीस कंपाइल की। ये दो बेटा पहली किताब है हदीस की जिसका नाम है मुवत्ता इमाम मालिक, जिसको मुवत्ता इमाम मालिक भी कहा जाता है। दूसरा इमाम नसाई की किताब है सनन निसाई करके, और इमाम अबी दाऊद की भी किताब है कि सनन अबी दाऊद करके, ठीक है, ये सही अबू दाऊद। ये तो तीनों किताबें हमें मिल गई। बचे कौन? शाह वलीउल्लाह, और इनका पीरियड भी बेटा काफ़ी बाद का है, ठीक है, जब दिल्ली में इस्लाम आ चुका था। इनका, I am really very sorry for that, इनका नाम क्या है? शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी। मेहरौली मुक़द्दसा में या मेहरौली शरीफ में इनका मज़ार मुबारक भी है। अच्छा, मेहरौली में कई सारे हैं, इसीलिए मेहरौली को क्या कहा जाता है? आपने ऊपर देखा ना, ये तीनों मैंने ऊपर बताया, ये कुतुब मीनार है, ये कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क है, ये अलाई दरवाज़ा है, और भी कई सारे कॉम्प्लेक्स हैं, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह है, और भी कई सारी चीज़ें जो हैं, ठीक है, आयरन पिलर है, ये सारी चीज़ें बेटा मेहरौली में मौजूद हैं। कहाँ मौजूद हैं? मेहरौली में मौजूद हैं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट है who did lead the prayers in the time in Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम last days.
यानी आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आ, अपने बिस्तर पे मौजूद होते और उनकी इतनी आ, मतलब इतनी बिसात नहीं थी कि वो जाकर नमाज नमाज पढ़ाएं। क्यों? क्योंकि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत बहुत अलील हो गई थी। ठीक है बेटा, आप बीमारी आपको थी और आखिरी वक्त आपके ज़िंदगी के आखिरी अय्याम चल रहे थे ज़ाहिरी ज़िंदगी के, तो उस वजह से आपने हज़रत अबू बकर को मुकर्रर किया इमामत के लिए। यानी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बीमार थे तो उनकी जगह नमाज किसने पढ़ाई हुज़ूर के आखिरी दिनों में, विसाल के कुछ करीब दिनों में? तो बेटा वो शख्स कौन से थे? अफ़ज़लुल बशरी बअद ज़म्बियाई बित्तहक़ीक़। कोई शक नहीं कि मुसलमानों के अमीर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अम्बिया और रसूलों के बाद सबसे अफजल शख्स इस रुए ज़मीन पर हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु में, और उन्हीं को ये इमामत का फ़रीज़ा सौंपा गया। और फिर मुसलमानों ने यही कहा था, अगर आपको पता हो, यही कहा था कि जब जिनको ज़िंदगी में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारा अमीर और इमाम मुकर्रर किया है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारे बीच में जाने के बाद भी हमारे इमाम और अमीर कौन रहेंगे? हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु। Next, after conquering Makkah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam got all the Meccans, unbelievers, killed, exiled, imprisoned, he pardoned. मार दिया गया था, भगा दिया गया था, कैद कर लिया गया था, या माफ़ कर दिया गया था? तो बेटा आंसर है पार्डन्ड, माफ़ कर दिया गया था। ये तारीख़ इस, इसमें यूरोपी जो मुअर्रिख होते हैं वो भी लिखते हैं, जो अंग्रेज़ होते हैं जिनको इस्लाम समझ में तो आता है लेकिन कबूल करने को तैयार नहीं, वो तमाम मुअर्रिख ये लिखते हैं कि तारीख़ इस्लाम में सबसे बड़ी अगर पार्डन किसी को दी गई है तो वो दो चीज़ों में दो लोगों ने दी है। एक तो दी है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि जिन्होंने इतना सताया, जिन्होंने रीढ़ की हड्डियां तक सहाबा किराम की बाहर कर दी, जिन्होंने इस कदर जुल्म तशद्दुद किया, इस कदर जानें ली, उनको इस तरह हुकूमत लाकर उनके ऊपर मुसल्लत होकर उन्हें माफ़ कर देना, ये तारीख़ इस्लाम का पहला वाक़या था। और दूसरा वाक़या जानशीन थे हज़रत नूरुद्दीन ज़ंगी रहिमहुल्लाह ताला के, उनका नाम था सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहिमहुल्लाह ताला। उन्होंने भी खुली अमान दे दी थी कि जो भी बैतुल मुक़द्दस में है उसको ना मारा जाएगा, ना उसका माल लूटा जाएगा, ना कुछ भी नहीं किया जाएगा, बस बैतुल मुक़द्दस को खाली कर दिया जाएगा। तो या वहाँ पर भी अमान दी गई थी। लाखों लाख मुसलमानों को कत्ल करने के बावजूद इस तरह का अमान दे देना, ये वाकई में एक मुआजिज़ा नज़र आता है और ये तालीमात थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। नेक्स्ट हम बात करेंगे बेटा Abdul Muttalib was the Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अब्दुल मुत्तलिब कौन थे? बेटा सबको पता है कि वो कौन थे, ग्रैंडफादर थे, इसमें ज़्यादा तबसरा करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब एक बात जेन्युइन वे में मैं कर लूँ, भले ही ज़्यादा क्वेश्चंस ना हो, लेकिन कम से कम जो आ, क्वालिटी ऑफ मटेरियल है वो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे। यहाँ पर बात करते हैं अंकल, तो अंकल कौन थे बेटा? अबू तालिब थे, आप सबको पता है। कज़न, तो बेटा कज़न हज़रत अली थे, आप सबको पता है। फादर कौन थे? हज़रत अब्दुल्ला थे। और ग्रैंडफादर कौन थे? हज़रत अबू, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब थे। ये बात क्लियर है। Who was the leader of the Khilafat movement? Khilafat movement बेटा जब मुसलमानों की दुनिया से हुकूमत गई, सल्तनत उस्मानिया गई, तो मुसलमानों को एक रंज था जिसका फ़ायदा उठाया गया और फिर हिंदुस्तान में खिलाफत मूवमेंट को एक लॉन्च किया गया। और दो भाई थे, वो कौन? मोहम्मद अली जौहर और शौकत अली जौहर। ये दोनों बड़े अच्छे लोग थे, ठीक है। तो मोहम्मद अली जौहर इसका आंसर होगा। अहमद रज़ा ख़ान, इनका मूवमेंट कौन सा था? इनका बरेलवी मूवमेंट था बेटा। कौन था? बरेलवी मूवमेंट। अबुल कलाम आज़ाद ये पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे और मोहम्मद अली जिन्ना ये फाउंडर ऑफ पाकिस्तान रहे, जिनको कायदे आज़म के नाम से पहचाना गया। Wali one of the earliest Urdu poet, ये बेटा औरंगाबाद के थे, मेनली दक्कन के थे, ठीक है। नेक्स्ट बात है, Babur establish the Mughal empire by defeating बेटा लोधीज। अभी बात ऊपर कर चुके हैं इब्राहिम लोधी, जो लास्ट डायनेस्टी थी मुगल दिल्ली सल्तनत की, वो थी लोधी डायनेस्टी, और उसके लास्ट किंग का नाम है बेटा इब्राहिम लोधी, जिसको फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में 1526 में बाबर ने हराकर अपनी डायनेस्टी, अपना एम्पायर बनाया, जिसको हम आज बेटा मुगल एम्पायर के नाम से जानते हैं। Shah Waliullah is a century, Shah Waliullah कौन सी सेंचुरी के बेटा थे? तो शाह वलीउल्लाह बेटा नाइन एटीन सेंचुरी के थे, ठीक है बेटा। Next, who did assist Shibli Nomani. अच्छा, शिबली नोमानी ने एक किताब लिखी थी बेटा जिसका नाम था सीरतन नबी, आज भी ये मौजूद है, तीन जिल्दों में मौजूद है सीरतुन नबी। अच्छा, ये पूरी किताब भी नहीं लिख पाए थे, तो सीरतुन नबी की इन्होंने एक ही वॉल्यूम लिखी थी। जब इनका इंतकाल हो गया तो फिर इनके शागिर्द, इनके स्टूडेंट जिनका नाम क्या था बेटा, सैयद सुलेमान नदवी, इन्होंने इस किताब को पूरा किया और इन्होंने ही अपने शेख को इस बात पर असरार किया, इस बहुत इसरार किया कि आप जनाब जो हैं वो एक सीरतुन नबी पर एक किताब लिखें उर्दू ज़बान में। तो इसकी इनकी पैरवी करते हुए शिबली नोमानी ने एक किताब लिखी सीरतुन नबी, जो पूरी भी नहीं हो पाई, बाद में इनको पूरा भी सुलेमान नदवी ने किया। उसके बाद who among the following is not a Mughal emperor, तो बेटा शाह आलम जो है, शाह आलम सेकंड, शाह आलम फर्स्ट, दोनों मुगल एम्परर रह चुके हैं। हुमायूं अकबर का बाप और बाबर का बेटा, ये भी रह चुका है। बहादुर शाह भी रह चुके हैं। फिरोज शाह, फिरोज शाह कौन है बेटा? ये फिरोज शाह तुगलक डायनेस्टी के हैं। कौन से? जिनका पूरा नाम क्या है बेटा? फिरोज शाह तुगलक, जिन्होंने कई सारे शहर बसाए हैं। शहर बसाने से मतलब हिसार, जौनपुर, फिरोजाबाद, ये जो फिरोज शाह कोटला, ये जो शहर बसाए थे ये किसने बसाए थे बेटा? फिरोज शाह कोटला ने, फिरोज शाह तुगलक ने बसाए थे। और इनकी किताब भी ऑटोबायोग्राफी इन्होंने फुतूहात फिरोज शाही, वो भी इन्हीं जनाब की किताब है, तुगलक डायनेस्टी से इनका ताल्लुक था। The Quran was revealed over a period of, अब जी बेटा कुरान कौन से पीरियड में आया? तो बेटा तेईस साल की उम्र में आया, आप सबको पता है, ठीक है। Next, the battle of Hunain was fought in the days of, बेटा ये बैटल बैटल दो तरह की होती हैं, आप लोग यहाँ पर समझ लें। बैटल जो है ना बेटा, जो हुजूर के ज़माने में लड़ी गई, वो दो तरह के बैटल्स हैं। एक को कहते हैं बेटा गजवा, क्या कहते हैं?
गज़वा, और एक को कहते हैं बेटा सराया। जस्ट अ सेकंड, और एक को क्या कहते हैं? सराया। अब बेटा गज़वा क्या होता है? बेटा देखो, गज़वा वो बैटल होती है जिसमें प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इटसेल्फ टुक द पार्ट, यानी जिसमें आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पार्टिसिपेट किया है as a commander, as a leader, ठीक है, जिसमें आर्मी आपकी, आपके जो कंपेनियंस हैं उनके लीडर आप खुद हुआ करते थे, आप आगे जाकर तलवार चलाया, आप आगे जाके तलवार लिया करते थे हाथ में, ठीक है, उसको बोलते हैं गज़वा। सराया बेटा वो बैटल्स हैं जो हुजूर के ज़माने में तो लड़ी गई, लेकिन उसमें हुजूर ने शिरकत नहीं फरमाई, हुजूर उसमें उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि अपने कंपेनियन को भेज दिया कि आप जो है वो मेरी तरफ से ये जंग लड़ेंगे। तो इसको बोलते हैं रिप्रेजेंटेटिव, अपना बना देना, अपना रिप्रेजेंटेटिव भेज देना, उसको बोलते हैं बेटा सराया। तो अब आप सब बता देंगे बैटल ऑफ हुनैन ये बेटा गज़वा थी, और गज़वा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शरीक होते हैं, खुद शिरकत फरमाते हैं। तो ये जाहिर सी बात है ये बैटल किसके ज़माने में लड़ी गई या किसके थ्रू लड़ी गई है? हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि ये बैटल नहीं है, बैटल ऑफ बैटल है, लेकिन बैटल में कौन सा पार्ट है? गज़वा है बेटा, सराया नहीं है। आपको यहाँ तक बात क्लियर है? Next next two hillocks close to Kaaba. Kaaba तुल शरफा में या मक्का मुकर्रमा में दो बेटा पहाड़ हैं जो काबे के बराबर में हैं, ठीक है। वो जो पहाड़ है आप लोगों को नज़र आ रहा है यहाँ पर, देखिए ये जो है ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये जो है ये क्वेश्चन है और इसका आंसर ये है, इसके ऑप्शंस ये हैं, ठीक है। तो अब मैं देखूंगा, आप लोगों को नज़र तो आ रहा है ना सारा, ठीक है। चलिए, तो अब काबतुल्लाह के बराबर में, बैतुल्लाह के बराबर में जो दो पहाड़ हैं उनको बोलते हैं बेटा सफ़ा मरवा। क्या बोलते हैं? सफ़ा मरवा, जिसकी सही की जाती है। अगर आप लोग अल्लाह ले जाए तो ज़रूर देखेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद who among these is not the Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंपेनियन। अभी इनका जिक्र हुआ और बरकत के तहत अल्लाह ने दोबारा इनका नाम लेना हम लोगों की सादतमंदी रखी। और वो कौन थे? सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी। ये बेटा बाद के हैं, सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी रहीमहुल्लाह ताला के शागिर्द हैं, और ये इन्होंने बाद में बैतुल मुक़द्दस फ़तेह किया है। ये भी बात याद रखें कि पहला फ़ातेह बैतुल मुक़द्दस का हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु में, उसके बाद बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों के हाथों से निकल गया, तो दूसरी बार उसको कंकर करने वाले, हु कंकर्ड बैतुल मुक़द्दस, तो उसका नाम क्या है बेटा? सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहीमहुल्लाह ताला, जिनका ऊपर मैंने बताया कि उन्होंने खुली अमान दे दी थी, न हम किसी का माल लूटेंगे, न किसी की इज्जत लूटेंगे, न किसी का जो है पैसा लूटेंगे, न किसी की जान लेंगे, बल्कि आप लोग जो हैं वो इज़्ज़त व अमान के साथ हमारी आर्मी इसमें आपका ताउन करेगी, हमारी आर्मी आपको आपके मकसूद जगहों पर छोड़कर आ जाएगी। तो ये कौन शख्स थे? सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी, जो सहाबी नहीं थे, हुजूर के ज़िंदगी की काफ़ी टाइम के बाद आपकी पैदाइश हुई, ठीक है।
अब ज़ैद बिन हारिसा, ये तो कुरान का बहुत बड़ा मामला इनका है, मैं आपको बता चुका हूँ। उम्मे सुलैम और फजल बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हु, ये तीनों सहाबा किराम अलीम रिदवान हैं। उसके बाद who among the following is famous for translating the Holy Quran to English, तो बेटा उनका नाम आता है एम एम पिकथॉल करके, ठीक है। अब आते हैं बात how many सूरा इन द होली कुरान, तो बेटा तीस पारे हैं, एक सौ चौदह सूरतें हैं और आयत कितनी है, यानी verses of the Quran six thousand six hundred and sixty six verses of the Quran, ठीक है। कुरान में कितनी सूरत हैं, छः हज़ार छः सौ छियासठ। कितनी वो sorry I am really very sorry पता है कितनी आयत हैं, आयात हैं, आयात हैं बेटा छः हज़ार छः सौ छियासठ। सूरत कितनी है तो बेटा एक सौ चौदह, और पारे, पारे कितने हैं या पार्ट्स कितने हैं तो बेटा तीस। Under whose reign did this did mosque building reach its peak, तो बेटा वो शख्स है बेटा औरंगजेब रहीमहुल्लाह ताला। इन्होंने बनवाई बादशाही मस्जिद। हालांकि लोग शाहजहां समझते हैं, लेकिन शाहजहां ने बेटा मस्जिद बनवाई, दिल्ली की लाल किला बनवा, दिल्ली की जो मस्जिद है जामा मस्जिद वो बनवाई, और Ali sorry I am really very sorry Agra के जो लाल किला है उसमें मोती मस्जिद भी बनवाई। लेकिन औरंगज़ेब ने उसके बरक्स दिल्ली की जामा मस्जिद से दुगनी बड़ी बादशाही मस्जिद लाहौर में बनवाई। उसके बाद और कई औरंगाबाद में मस्जिदें बनवाई, साउथ में दक्कन में मस्जिदें बनवाई, और मोती महल मस्जिद जो कि आज भी दिल्ली के लाल किले में मौजूद हैं वो भी औरंगज़ेब की ही बनवाई हुई हैं। उसके बाद which of the following was not the part of Akbar's empire, तो बेटा आसाम, आसाम तक अकबर की रीच नहीं हुई थी। उसके बाद फेमस बुक सीरतुन नबी वाज रिटन बाय, अभी बता चुका हूं बेटा मौलाना शिबली नोमानी, मौलाना शिबली नोमानी। उसके बाद और किसने असिस्ट किया था बेटा इनको, बस सुलेमा, सैयद सुलेमान नदवी ने। उसके बाद who wrote India wins freedom, तो सबको पता है, तो इतना तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। अच्छा इनके बारे में कुछ अब देख लें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो अबुल कलाम आज़ाद की जब हम बात करेंगे तो Abul Kalam Azad India wins freedom बहुत इंपॉर्टेंट है। अल हिलाल और अल बलाग ये दो उनके न्यूज़पेपर्स थे जिसको हम वीकली मैगजीन भी बोल सकते हैं, ये भी इनका बहुत इंपॉर्टेंट है। और तीसरा तर्जुमानुल कुरान, जो इन्होंने कुरान का तर्जुमा किया उसका नाम बेटा तर्जुमानुल कुरान है, ये भी इनके में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी एक किताब और है इनकी गुबार खातिर, गुबार खातिर, खातिर कहते हैं बेटा दिल को, ठीक है, गुबार जो होता है ना दिल का उसको बोलते हैं गुबार खातिर के नाम से इन्होंने एक किताब तरतीब फरमाई, बड़ी ज़बरदस्त किताब है। उसके बाद नेक्स्ट ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पे हम आते हैं, तो when Prophet Muhammad's mother died what was his approximate age. अब मैं आपको बेटा एक चीज़ बताऊं, यहाँ पर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए हैं पाँच सौ साठ एडी में। कब पैदा हुए हैं? फाइव हंड्रेड सेवेंटी एडी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न। यहाँ पर हम देखिए अब क्या करेंगे, फाइव सेवेंटी एडी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न, फाइव सेवेंटी के आगे बेटा छह साल के बाद आफ्टर सिक्स इयर्स प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदर डाइड।
यानी हुजूर पाक रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालिद वालिदा हैं वो छः साल के बाद इंतकाल फरमा गई थी। यानी उस वक्त आपकी उम्र कितनी थी बेटा? छः साल। और छः महीने पहले आपके वालिद का इंतकाल हो गया है। यानी 570 ये जो है ये ये आपकी पैदाइश है और छः महीने पहले, सिक्स मंथ्स बिफोर आपके वालिद का इंतकाल हो गया और छः साल के बाद आपकी वालिदा का इंतकाल हो गया है। यानी आपके वालिदैन दोनों ही आपके सर से छः साल की उम्र में जा चुके थे। उसके बाद ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन देखें, ट्वेंटी एट है the last sermon of Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज डिलीवर्ड ऑन। तो लास्ट सरमन, आखिरी खुतबा जो अरफात के मैदान में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया वो बेटा नवें ज़िलहिज को दिया, नाइन्थ डे ऑफ ज़िलहिज या ज़ुलहिज्जा भी बोलते हैं। नेक्स्ट है बेटा 29, Hajj is obligatory upon Muslim if they can afford it, are married, are adults और फुलफिल ऑल द अबव क्राइटेरिया। नहीं बेटा, शादी करना ज़रूरी नहीं है, अडल्ट होना भी ज़रूरी नहीं है, बल्कि if you can afford it, अगर आप उसे अफोर्ड कर सकते हैं, आपके पास माली इस्तिताअत इतनी मौजूद है कि अगर आप बिना कर्जा लिए हज पर जा सकते हैं, आपकी माली इस्तिताअत इतनी है, तो फिर आप पर हज हज जो है वो फ़र्ज़ है, ठीक है। उसके बाद how many months are there, तो बेटा ट्वेल्व, ठीक है। उसके बाद जमजम वाटर वेल इज इन, तो जमजम बेटा मक्का, जम जम जमजम का मतलब होता है ठहरना, जमजम का मतलब क्या होता है? ठहरना। तो मदीना मुनव्वरा में क्या मौजूद है बेटा? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक जिसको हम गुम्बद खज़रा भी बोलते हैं, ठीक है, जन्नतुल बकी शरीफ मौजूद है, ठीक है। उसके बाद मस्जिद नबवी मौजूद है, मक्का मुकर्रमा में ज़मज़म मौजूद है, सफ़ा मरवा मौजूद है, मकाम इब्राहीम मौजूद है। ये सारी चीज़ें आप लोग नोट कर लें कि कहाँ कहाँ क्या क्या मौजूद है। करबला में क्या मौजूद है, वो वाक़या जिसमें रसूल जिसमें हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ जो वाक़या पेश आया, सब जानते हैं उसको, पूरी दुनिया में कोई छुपी दबी बात नहीं, तो वो करबला है। उसके बाद बेटा बगदाद, बगदाद ईरान इराक की कैपिटल है, जिसमें कौन मौजूद है? एक सूफ़ी संत जिनका नाम शेख अब्दुल कादिर जीलानी, सैयदना मुहीउद्दीन शेख अब्दुल कादिर जीलानी रदी अल्लाह अन्हु का मज़ार मुबारक बगदाद मुअल्ला में है, ठीक है। ये बात आप याद रखें। उनको सुल्तानुल औलिया के लक़ब से भी जाना जाता है, जिन्होंने सूफ़ी मूवमेंट की क्लास की होगी उनको ये बात बखूबी पता होगी। उसके बाद और ये कादरी सिलसिले के इमाम भी हैं। फोर्थ सिलसिला मैंने ऊपर भी डिस्कस किया था, कादरी, नक्शबंदी, चिश्ती और सोहरवर्दी। इसमें जो कादरी सिलसिला है, इस सिलसिले के इमाम हैं कौन? सैयदना मुहीउद्दीन शेख अब्दुल कादिर जीलानी रदी अल्लाह अन्हु। उसके बाद बेटा आता है which was the earliest mosque built in India. सबसे पहली मस्जिद जो बनवाई गई वो बेटा दिल्ली में कुतुब कॉम्प्लेक्स के बराबर में अभी ऊपर जिक्र हुआ है, एक मैंने कुतुब मीनार बनवाई थी, उसके बराबर में मस्जिद बनाई थी जिसको कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क कहते हैं, उसके बराबर में अलाई दरवाज़ा बनाया था जो कि मैंने आपको बताया था कि अलाउद्दीन खलजी ने बनवाया है, और ये दोनों चीज़ें कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो फिर यहाँ पर कौन सी मस्जिद आएगी बेटा? Quwwatul Islam mosque built in Delhi, first time in India. और ये बनवाने वाले शख्स भी कौन थे बेटा? कुतुबुद्दीन ऐबक थे। और इसको कंप्लीट करने वाले शख्स इल्तुमश, अल्तमश भी बोला जाता है, इल्तुतमिश भी बोला जाता है, नाम उनका शमसुद्दीन है, सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश। उसके बाद बात करेंगे तो बेटा the calendar of Indian Muslims is known as, Indian Muslims नहीं बेटा, पूरी दुनिया के ही जो मुस्लिम्स हैं उनके कैलेंडर को हिजरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? हिजरी। पाकिस्तान के मुसलमान भी हिजरी कहते हैं, बांग्लादेश के भी हिजरी कहते हैं, ठीक है। तो हिजरी वॉज स्टार्टेड बाय, क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है कि हिजरी किसने स्टार्ट किया, तो बेटा हिजरी कैलेंडर वॉज स्टार्टेड बाय हज़रत सय्यिदना उमर रदी अल्लाह अन्हु, जो कि इस्लाम के सेकंड कैलिफ भी हैं, ठीक है। तो बेटा हिजरी कैलेंडर, ठीक है। देखिए कई सारी चीज़ें कंप्लीट हो रही हैं, कवर अप। आप ये हरगिज़ ना सोचें कि भाई सर तो पढ़ाए जा रहे हैं और हमने ये पढ़ा नहीं है। देखो बेटा टॉपिक कंप्लीट करना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम ऐसा नहीं होता जैसा आप लोग पढ़ते हो कि एक कॉपी ले ली और उसमें पढ़े जा रहे हैं, एक बुक ले ली पढ़े जा रहे हैं, तो फिर एकेडमिक पढ़ाई में और कॉम्पिटिटिव पढ़ाई में फ़र्क क्या रह गया? कॉम्पिटिशन में जब आप बैठ रहे हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा स्मार्ट वर्क करना है। Hard work is not important, smart work is important. तो स्मार्ट वर्क कैसे होगा कि आप क्या करो, आप अब लास्ट ईयर के क्वेश्चंस लगाओ, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाओ, आप घड़ी लगाओ कि भाई एक घंटे के अंदर मुझे ये कंप्लीट करना है अपना। आप लोगों में प्रैक्टिकल्स बहुत कम है, सिर्फ रीजनिंग है, थोड़ा सा पार्ट है रीजनिंग का, ठीक है, वरना मैथ्स भी नहीं आती, कोई और सब्जेक्ट भी नहीं आता, सिर्फ रीजनिंग प्रैक्टिकल है, उसको थोड़ा सा साइड में रखो, ठीक है। जिनके प्रैक्टिकल स्ट्रॉन्ग है वो पहले रीजनिंग को देखें, उसके बाद इंग्लिश करें, इंग्लिश पे ज़्यादा फोकस करें, ठीक है, क्योंकि काफ़ी बड़ा पोर्शन आपका इंग्लिश में कवर अप होता है। उसके बाद फिर ये देखें इसमें क्या करें, ये बेटा जो ये मतलब अनलिमिटेड पार्ट है, जो आपका general knowledge, Indo Islamic and culture, ये अनलिमिटेड पार्ट है। इसमें आपको नहीं पता कि कहां से पूछ ले और कितना पूछ ले। हो सकता है मेडिवल इंडिया के इकट्ठे बारह क्वेश्चंस डाल ले, हो सकता है मेडिवल इंडिया के सिर्फ दो ही क्वेश्चंस आए, हो सकता है इंडो इस्लामिक के बारह पंद्रह क्वेश्चंस डाल दे, हो सकता है इंडो इस्लामिक के सिर्फ दो क्वेश्चंस आए, पूरा क्वेश्चन पेपर मेडिवल इंडिया का भरा हो, या दोनों ही ना हो, इंडस वैली सिविलाइजेशन का डाल दें, अलग ही अपनी खुमारी में रहे। तो ये जो चीज़ है ना, ये बेटा अनलिमिटेड पार्ट है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करें। क्वेश्चंस में क्या होगा, आपका टाइम भी बचेगा और आपके जहन में भी महफूज रहेगा। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल ये है, Muslim first settle down in India, तो बेटा सेवन सेंचुरी, सेवन सेंचुरी में सेटल डाउन, आपने क्वेश्चन कर लिया, आपको पता चल गया कि भाई सेवन सेंचुरी में। अब यही आप अगर एकेडमिक में बुक उठाओगे ना तो सेवन सेंचुरी फिर आप करोगे, फिर उसमें कौन आया, फिर ये सारी चीजें होंगी, ठीक है। आ गई बात समझ में? अब मैं इसमें बता दूंगा, आप लोग सुन लें आराम से, मस्ती करें घर पे बैठ के, लेकिन सुने और पढ़े ज़रूर, ठीक है। अब सेवन सेंचुरी में आने वाली पहली शख्सियत, the first first Muslim who invade India at the age of seventeen, just seventeen, उनका नाम क्या था बेटा? उनका नाम था मुहम्मद बिन कासिम।
उनका नाम था मुहम्मद मोहम्मद बिन कासिम, जिन्होंने सिंध पर आकर हमला किया और राजा दाहिर जैसे ताकतवर राजा को हराया, न सिर्फ हराया बल्कि जान से मार दिया, जिनका नाम था मोहम्मद बिन कासिम और जिनकी उम्र सिर्फ और सिर्फ सत्रह साल की थी। The first Muslim who invade India. इनको किसने भेजा था? तो बेटा ईरान के गवर्नर थे जिनका नाम था हिज्जाज बिन यूसुफ अस-सक़फ़ी, बनु सकीफ कबीले के थे, इंतहाई जालिम तरीन बादशाह। मुसलमानों की अगर आप लिस्ट निकालें ना कि भाई मरवान इब्न हकम, यजीद बिन अमीर मुआविया, अमीर मुआविया रदी अल्लाह उनका नाम इस लाइन के बदबख्त के नाम के साथ ना लगाया जाए, तो यजीद, यजीद के बाद ये हिज्जाज बिन यूसुफ अस-सक़फ़ी, यानी अगर हम क्रीम उठाएंगे ना जालिम तरीन बादशाहों के मुस्लिम हुक्मरानों में, तो वो उनमें से ये एक निकलेगा, ठीक है। तो इनका भतीजा था कौन, और इनका दामाद भी था मोहम्मद बिन कासिम, जिनको इन्होंने भेजा और फिर यहाँ पर हिंदुस्तान में first Muslim settle down in seventeen century. उसके बाद in his poetry Muhammad Iqbal put the forward theory of, देखो सारी जिंदगी इकबाल ने यही बताया है, खुदी, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। ये कोई शेर आसान नहीं है, हम तो पढ़ देते हैं, अगर इस, इसको खोलने पे आए ना तो पूरी किताबें लिख जाएंगी, खुदी असल में है क्या, ठीक है, ये खुदी बड़ी चीज़ है। तो ये खुदी पर कलाम किसने किया बेटा? ये खुदी पर कलाम करने वाले इकबाल हैं, इसीलिए इन्होंने असरार खुदी भी लिखी है और रुमूज़ बेखुदी, ये दोनों किताबें इनकी हैं। नाम इंपॉर्टेंट है, असरार खुदी ये मेरे जहन में आ गया है तो मैं बता दिया, और दूसरा रुमूज़ बेखुदी, ये दोनों किताबें इन्हीं की हैं, इकबाल की। इकबाल कहाँ पैदा हुए? सियालकोट में पैदा हुए थे बेटा। कहाँ? सियालकोट में पैदा हुए, पेशे से वकील थे आप, ठीक है। उसके बाद Mabda'i movement of India was founded by, तो बेटा किसका? सैयद मुहम्मद जौनपुरी। अच्छा, ऊपर वाले शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी बता चुका हूं, नक्शबंदी हैं, शाह वलीउल्लाह भी नक्शबंदी हैं, अहमद रजा खान का बरेलवी मूवमेंट है, तो बचा कौन? सैयद मुहम्मद जौनपुरी, और इन्हीं का था बेटा मबदवी मूवमेंट। उसके बाद द थ्योरी ऑफ वहदतुश शऊद। अब बेटा देखो दो कंसेप्ट हैं इस्लाम में, इस्लाम में नहीं सूफिज्म में, उसको इस्लाम में भी कह सकते हैं वरना एक कंट्राडिक्टरी हो जाएगा, वहां खैर उस तरफ नहीं जाते हैं। तो बेटा मेनली जो सूफिज्म है उसमें दो कंसेप्ट को बड़ा परवान चढ़ाया गया। द फर्स्ट इज वहदतुल वजूद, जो अल्लाह को वाजिबुल वजूद मानने के कायल है। अब ये क्या है क्या नहीं, एक बड़ी बहस है, इसमें मैं नहीं पढ़ूंगा, ठीक है, आप लोग भी नहीं समझेंगे। तो आप बस इतना याद रखें, दो कंसेप्ट है, एक है वहदतुल वजूद, एक है वहदतुश शऊद। वहदतुल वजूद को इस दुनिया में लाने वाले सैयदना मुहीउद्दीन शेख इब्न अरबी, जिनको शेख अकबर भी कहा जाता है, जो अर्तुगुल अगर कोई देखता हो तो बड़ा मशहूर सीरियल है दिरिलिस अर्तुगुल, ठीक है, सुलेमान शाह हुलू अर्तुगरुल, तो अगर आप उर्दू में देख रहे हैं तो उसका नाम क्या है? अर्तुगरुल गाजी। अर्तुगरुल गाजी के जो उस्ताद थे उनका नाम था शेख अकबर सैयदना मुहीउद्दीन इब्न अरबी रहिमहुल्लाह ताला, उनका कंसेप्ट दिया हुआ है वहदतुल वजूद। कौन सा है बेटा? वहदतुल वजूद। और उनकी बड़ी मशहूर ज़माना किताब फुतूहात मक्किया भी मौजूद है। और फिर अब ये कंसेप्ट देने वाले वहदतुल शऊद, ये अकबर के दीन इलाही के मुकाबले में देने वाले शेख अहमद सिरहिंदी रहीमहुल्लाह ताला, जिनको मुजद्दिद अल्फ़ सानी भी कहा जाता है, जिनका ऊपर नक्शबंदी ऑर्डर में जो सिखों ने उनका नक्शबंदी ऑर्डर डिस्ट्रॉय किया था, अकबर के ज़माने के बड़े आफाक के वली कामिल गुजरे हैं, जिनका नाम क्या है बेटा? शेख अहमद सिरहिंदी, मुजद्दिद अल्फ़ सानी के नाम से भी पहचाने जाते हैं। इनका कंसेप्ट है वहदतुल वहदतुल शऊद। और वहदतुल वजूद किसका है बताएं? वेरी गुड, शेख मोहिउद्दीन इब्न अरबी। Next, Babur tomb is situated in, तो बाबर की जो टॉम्ब है बेटा कहाँ है? काबुल में है। कहाँ है बेटा? काबुल में। पानीपत में किसी की नहीं है। दिल्ली में अगर आप करेंगे तो दिल्ली में किसकी है? दिल्ली में किसकी टॉम्ब है? ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही की टॉम्ब है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहीमहुल्लाह ताला की टॉम्ब है, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की टॉम्ब है, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की टॉम्ब है। यही जो मेन लीडर्स हैं जिनकी टॉम्ब जो है वो दिल्ली में मौजूद है। नेक्स्ट बात करते हैं अगर हम आगरा की, या हुमायूं की टॉम्ब भी आगरा में मौजूद है, हुमायूं टॉम्ब करके। आगरा की बात करते हैं तो आगरा में बेटा शाहजहां का पूरा ताजमहल मौजूद है, उनकी बीवी मुमताज महल का भी वहीं है। दूसरा आगरा में एक जगह है सिकंदरा, क्या नाम है बेटा? सिकंदरा, वहां पर टॉम्ब अकबर की है। और अकबर का बसाया हुआ आगरा से मेरे ख्याल से आठ से दस किलोमीटर दूर एक शहर है जिसका नाम है फतेहपुर सीकरी, उसमें शेख सलीम चिश्ती अलैहि रहमा की टॉम्ब है, जो अकबर के रूहानी उस्ताद भी रहे हैं पहले जिंदगी में। उसके बाद फिर अकबर ने आखिरी बददियानती दिखाई और दीन से हट गया। ठीक है, तो शेख सलीम चिश्ती की टॉम्ब जो है वो कहाँ मौजूद है बेटा? आप सबको ज़रूर याद होनी चाहिए, फतेहपुर सीकरी में। यादगार गालिब, यादगार गालिब किसकी है बेटा? तो बेटा अल्ताफ हुसैन हाली, इन्होंने लिखी यादगार गालिब। ठीक है, उसके बाद which of the following is correctly matched. अच्छा आप देखो ये करेक्टली मैच, तो बेटा करेक्टली मैच्ड इसमें मैं आपको बता दूं कोई नहीं कर रहा, लेकिन जो जो कर रहा है वो मैं आपको बता देता हूं। देखो हौस खास और सिरी फोर्ट, ये दोनों बनवाने वाला कौन था बेटा? अलाउद्दीन खिलजी। हौस खास विलेज, सिरी फोर्ट, सिरी जो है अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी कैपिटल भी बना ली थी। ये दोनों बनवाने वाले कौन है बेटा? अलाउद्दीन खिलजी। और बता दूं तो बेटा Jamiat Khana mosque built by Alauddin Khilji, Alai Darwaza built by Alauddin Khilji, Hauz Khas village built by Alauddin Khilji. ये सारी चीजें किसकी बेटा बनाई हुई हैं? अलाउद्दीन खिलजी की बनाई हुई हैं। उसके बाद बात करते हैं तो कुतुब मीनार, तो कुतुब मीनार यहां पर सुल्तान अल्तमश ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी कुतुब मीनार, लेकिन उसको कंप्लीट करने वाले सुल्तान अल्तमश हैं बेटा। कौन है? कुतुब मीनार। और तुगलकाबाद जो सिटी थी, फोर्टिफाइड सिटी, इसको बनाया किसने? फिरोज शाह तुगलक ने बनाया। और न सिर्फ ये बनाया बल्कि फिरोज शाह तुगलक की एक बहुत इंपॉर्टेंट और भी चीज़ है, कई सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ ना अभी फिरोज शाह तुगलक का, आई थिंक हाँ बता चुका हूँ। हिसार, जौनपुर, फिरोजाबाद, फिरोज शाह कोटला, ये सब भी इसी का बनाया हुआ है बेटा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं, after death of emperor Jahangir one of his son succeeded to the throne which the title और नेम और शाहजहां नेम हिम। शाहजहां जो कि जहांगीर के तख्त नशीन होने के बाद उसने तख्त को संभाला, उसका नाम शाहजहां है, लेकिन उसके घर का नाम क्या है ये पूछ रहे हैं। जिस तरह आप सबको पता है ना कि अकबर का, अकबर अपने बेटे को क्या कहता था? सलीम। इस तरह ये अक, आ, सलीम अपने वाले बेटे को क्या कह के पुकारते थे? तो बेटा शाहजहां का नाम लफ्ज खुर्रम करके मशहूर था। क्या मशहूर था? खुर्रम। क्या था? खुर्रम। नेक्स्ट है what is the distance between parallel lines of broad gauge. Broad gauge बेटा वो लाइंस होती हैं जो कि रेलवे स्टेशन में आपने देखा है पटरी, तो रेलवे जो ट्रैक होता है, रेलवे पटरी जो होती है, रेलवे ट्रैक होता है, एक तो लेफ्ट हैंड साइड पे उस पर जाता है, एक राइट हैंड साइड पे। तो ये पूछ रहे हैं जो रेलवे ट्रैक है इन दोनों के बीच की जगह कितनी है। सबसे पहली बात तो बेटा ये जगह है 1676 और ये सेंटीमीटर नहीं है कुछ भी, ये बेटा मिलीमीटर है, एमएम है। तो कितना? 1676 एमएम। यहां तक बात क्लियर है। नेक्स्ट, द ऑथर ऑफ 5 फुट कुछ इंच की होती है, ठीक है, ऐसे करके याद रखें। उसके बाद आपको नजर आ रहा है ना सब, ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो the author of the book मुतालिया सर सैयद, मुताला करना, तहकीक करना, तजजिया करना, ये सारी चीजें एक ही वर्ड है, ठीक है। तो मुताला सर सैयद किसने लिखी बेटा? अब्दुल हक ने लिखी थी। किसने लिखी? अब्दुल हक ने। इंग्लिश टर्म प्लेट ये ना छोड़ दें। द ग्रैंडफादर ये भी कोई बहुत ज्यादा वो नहीं है, आप लोग पढ़ लेंगे एक बार में। उसके बाद who laid the foundation stone of बेटा लॉर्ड लिटन, जिन्होंने एमएओ कॉलेज का वो रखा फाउंडेशन स्टोन। सर सैयद 1860 में कहा, ये ठीक है। लॉन्गिट्यूड क्या है aligarh का? लॉन्गिट्यूड बेटा 78 दिखाता है, अब पता नहीं मुझे कम हो गया या ज्यादा हो गया, आई डोंट नो, बहरहाल इन ऑप्शंस में से कोई भी नहीं है। उसके बाद name of the mother of Ibrahim, अच्छा देखो ये चीज आप इंपॉर्टेंट आई, हुजूर की सारी औलादें, कितनी औलादें थी? सात, सात में से चार बेटियां तीन बेटे। चार बेटियों के नाम चलिए रिवाइज करते हैं। द फर्स्ट वन इज हजरत फातिमा, सेकंड वन इज हजरत उम्मे कुलसुम, हज़रत ज़ैनब और द फोर्थ वन इज हज़रत रुकैया रदी अल्लाह अन्हा। ये चार बेटियां बेटों की तरफ आए तो हज़रत कासिम, हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत इब्राहीम। अब इन ये जो आ, चार और तीन सात बच्चे हैं ना, ये सात में से छह बच्चे तो हज़रत खदीजा से हैं जो हुजूर की फर्स्ट वाइफ है। एक बेटा जिसका नाम क्या है बेटा, हज़रत इब्राहीम, ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा है। ये जो बेटा है ना, ये बेटा किसका है, हज़रत मारिया कुतबिया या कितबिया भी या किब्तिया भी बोला जाता है, हज़रत मारिया किब्तिया, ठीक है, इनका ये बेटा है। नेक्स्ट, या क्वेश्चन इस तरह भी आ सकता है कि नेम द मदर ऑफ हज़रत इब्राहीम, तो मारिया किब्तिया, name the son of हज़रत मारिया, तो हज़रत इब्राहीम, इस तरह से भी आ सकता है घुमाकर। नेक्स्ट 50 क्वेश्चन, हाफ सेंचुरी हम लोग मार चुके हैं, आप लोगों के दिमाग में कुछ उतर रहा है, ठीक है, आप हाफ सेंचुरी मारने वाले हैं मतलब, ठीक है, वक्त भी हो गया है लेकिन हम इंशाल्लाह पूरा करेंगे अब। नेक्स्ट है the Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम stayed in the house of a Sahabi for seven months after migration from Makkah to Yathrib, later called Medina, named him. यानी मक्के से मदीनतुल मुनव्वरा आने के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सात महीने किस सहाबी रसूल, किस कंपेनियन के घर पे रुके? नाम था बेटा हज़रत सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हु। क्या नाम है? हज़रत अबू अय्यूब अंसारी। उसके बाद बात करते हैं first vice chancellor of Aligarh Muslim University, तो बेटा राजा मोहम्मद अली ऑफ महमूदाबाद। अच्छा, first chancellor of Aligarh Muslim University, तो बेटा बेगम सुल्तान जहां, ये इंपॉर्टेंट है, लिख लें। First vice chancellor of Aligarh Muslim University after independent, यानी इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस के बाद, क्योंकि यूनिवर्सिटी तो 1920 में बन गई है और हमें इंडिपेंडेंस 1947 में मिली है, तो इंडिपेंडेंस के बाद पहला वाइस चांसलर कौन बना? तो बेटा डॉक्टर सर जियाउद्दीन, जिनके नाम पर आज भी एजेड हॉल मौजूद है, अगर आप aligarh कभी विजिट करें तो ज़रूर देखें, एजेड मिंटो सर्कल के पास, ठीक है, ये है जिया सर जियाउद्दीन अहमद, ये जो है ये फर्स्ट वाइस चांसलर है आफ्टर इंडिपेंडेंस। और बिफोर इंडिपेंडेंस कौन है बेटा? Mohammad Ali Mahmudabad. Next, Sir Syed Ahmad Khan was editor of famous journal Tehzeebul Akhlaq, आज भी छपता है बेटा। The Mughal Empire was established in India by Babur, आपको बता चुका हूं, first battle of Panipat, Ibrahim Lodi को मार दिया था 1527 में, तब ये आए। 54 Abul Fazl the famous historian of Akbar reign is the author of Akbarnama. बेटा अकबरनामा लिखा था, ये अबुल फजल नौ रत्नों में से अकबर के एक थे। Sir Syed Ahmad Khan established scientific society in scientific society बेटा अकबर सर सैयद ने बनाई 1864 में बनाई। उसके बाद the Mohammedan Anglo Oriental College was Mohammedan Anglo Oriental College 1875। The famous Sufi poet Amir Khusro, Amir Khusro किसके शागिर्दों में से थे, किसके स्टूडेंट थे? अब देखो मैं चेन बता रहा हूं, आप लोग लिख लें। सबसे पहले ख्वाजा उस्मान हारूनी रदी अल्लाह अन्हु, इनके स्टूडेंट नाम लिखते चलें, ख्वाजा उस्मान हारूनी, इनके स्टूडेंट ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, जिनका मज़ार अजमेर में है, ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, इनके स्टूडेंट ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जिनका मज़ार जिनके मेहरौली में है और जिनके जिनके नाम पर कुतुब मीनार, ये किनके स्टूडेंट हैं? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के। कौन? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। इनके स्टूडेंट बाबा फरीद उद्दीन मसूद गंजे शकर, जिनका मज़ार पाकिस्तान में है। बाबा फरीदुद्दीन के दो शागिर्द, एक का नाम ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही, दूसरे का अली अहमद साबिर पाक कलियर शरीफ में जिनका मज़ार है। तो बाबा फरीद के दो स्टूडेंट हो गए, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया और साबिर पाक। अब ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के भी दो स्टूडेंट, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के दो स्टूडेंट, इनका नाम आप एक चार्ट बनाते चले, मैं आपको फिर बता रहा हूं। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के जो दो स्टूडेंट, एक का नाम अमीर खुसरो, दूसरे का नाम पीर नसीरुद्दीन चिराग देहलवी। रिपीट करते हैं, सबसे पहले ख्वाजा उस्मान हारूनी, फिर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, फिर ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, फिर बाबा फरीदुद्दीन, बाबा फरीदुद्दीन के दो ख्वाजा निज़ामुद्दीन और साबिर पाक, और ख्वाजा निज़ामुद्दीन के फिर दो, और उन दो में से एक ख्वाजा अमीर खुसरो और दूसरे ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी ने दिल्ली का आखिरी ख्वाजा तस्लीम किया जाता है बाईस ख्वाजाओं में। यहां तक बात क्लियर है। तो अब फेमस सूफी संत अलाउद अमीर खुसरो किसके डिसिपाइल है बेटा? शेख निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहिमहुल्लाह तआला के। यहां तक बात क्लियर हो गई। In post independence India Abul Kalam Azad क्या थे आजादी के बाद बेटा? एजुकेशन मिनिस्टर बने। कबीर वाज did, Kabir किसके हैं बेटा? रामानंदा के हैं। किसके हैं? रामानंदा। रामानंदा मतलब कबीर के उस्ताद रह चुके हैं, शेख भी बोल सकते हैं। सर सैयद की जो किताब है असरारुस सनादीद, ये बेटा दिल्ली के मॉन्यूमेंट्स पर है, असरारुस सनादीद। और असबाब बगावत हिंद जो है वो किसमें है? वो 18 1957 के रिवोल्ट में है। 19 नहीं बेटा, 1857 के रिवोल्ट में, ये गलत टाइप हो गया, द रिवोल्ट ऑफ 1857। और ये सॉरी असरारुस सनादीद जो है ये किसमें है? मॉन्यूमेंट्स ऑफ दिल्ली में। MAO college become Aligarh Muslim University 1920। अच्छा यहां पर एक मजेदार चीज बताऊं, 1920 में ही एमएओ एमएओ कॉलेज को aligarh muslim university बनाया गया है और 1920 में ही जामिया मिलिया इस्लामिया एस्टेब्लिश हुई है। ये दोनों यूनिवर्सिटीज का एक खासा है कि दोनों ही 1920 में एस्टेब्लिश हुई। Urdu poetry deals with the death and sorrow, मरसिया बेटा, मरसिया जो होता है ये डेथ पर, किसी की डेथ पर या किसी की गमी हो जाती है तब पढ़ा जाता है।
नेक्स्ट आते हैं मुंशी प्रेमचंद ओरिजिनल, ओरिजिनल तो बेटा ये उर्दू के ही थे, लेकिन फिर भी हम लिखते हैं बोथ हिंदी एंड उर्दू। उसके बाद विच फेमस उर्दू बांगेदारा किसकी है बेटा? अल्लामा इकबाल ने लिखी। ताजमहल बिल्ट बाय कौन सा वो था बेटा? इंडो पर्शियन आर्किटेक्ट था, जिसको ईरानियन आर्किटेक्चर भी बोलते हैं। तानसेन वाज अ म्यूजिशियन, किस तानसेन? अकबर के नौ रत्नों में से एक रत्न था। उसके बाद Jama Masjid of Delhi was built by, Jama Masjid किसने दिल्ली की? शाहजहां ने बनवाई। उसके बाद किताबें, किताबें नौरस, ये किसकी है बेटा? इब्राहिम आदिल शाह सेकंड, याद रखना इब्राहिम आदिल शाह फर्स्ट नहीं सेकंड ने किताबें नौरस लिखी, जिसमें हिंदू और मुसलमानों के जो भी पीर फकीर बाबा थे जो अपनी जिंदगी जो है बड़े वीराने में गुजार दिया करते थे, उन लोगों के बारे में लिखी गई। A true representative of Indo-Islamic poetry, Indo-Islamic poetry in the medieval period, तो बेटा अमीर खुसरो, क्योंकि ये ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के दरबार के भी पोइट थे, अलाउद्दीन खलजी के दरबार के भी पोइट थे, और फिर खलजियों के बाद तुगलक डायनेस्टी आई, तुगलक डायनेस्टी में भी ये पोइट रहे हैं, ठीक है। उसके बाद the preachings of Guru Nanak were बेटा सिखिज्म एज अ रिलीजन। उसके बाद मतलब गुरु नानक की जाहिर सी बात है वही फाउंडर हैं, तो सिखिज्म उन्होंने प्रमोट किया अच्छा खासा। उसके बाद which of the following archaeological sites not located in India, बेटा ये इंडिया की है लेकिन बदकिस्मती से इंडिया और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो ये सिंध की तरफ चली गई, जिसको हम बोलते हैं मोहनजोदारो, ये आज पाकिस्तान में मौजूद है Sindh. Who was the most able Peshwa, तो बेटा एबल पेशवा तो छत्रपति शिवाजी राव को ही कहा जाता है, छत्रपति शिवाजी जो सबसे ज्यादा कैपेबल लीडर था, और राजपूतों में सबसे कैपेबल लीडर की जब हम बात करते हैं तो पृथ्वीराज चौहान का नाम आता है। Which one UN agency work for welfare of children, तो बच्चों की जो वेलफेयर के लिए वो बेटा यूनिसेफ काम करती है। ये सी याद आता है, ये सी जो है ना, सी समझ लेना, जहां पर ये सी आ जाए यूनिसेफ तो चिल्ड्रन की बात हो रही है। The minister of sport and youth affairs अब कोई और है तो आप इस क्वेश्चन को छोड़ दें। The name of Agra city during Mughal period, तो बेटा आगरा अकबर, क्योंकि अकबर ने वहां पर किला बनवाया था और अकबर की वो पहली कैपिटल रही है आगरा, तो फिर जाहिर सी बात है अकबराबाद बोला जाता था उसको। शाहजहानाबाद बेटा ये जो ऊपर है ना शाहजहानाबाद, ये ओल्ड दिल्ली का नाम है, ठीक है, जो शाहजहां की कैपिटल थी। उसके बाद बात करते हैं एड्स जो है रिगार्डिंग करेक्ट जो है, which of following is correct regarding AIDS, तो बेटा एड्स जो है वो कॉन्टेजीनियसनेस की वजह से होता है, ठीक है, ये याद रखें। अबुल कलाम आजाद एडिटर जर्नल अल हिलाल, बता चुका हूं आपको ऊपर, इंडिया विंस फ्रीडम, अल हिलाल, अल बला, गुबार खातिर, ये सारी चीजें, तर्जुमान कुरान, ये सब अबुल कलाम आजाद की हैं। महात्मा गांधी, ये गंदी नहीं है बेटा, गांधी है, ठीक है, गलत लिख दिया है, रियली सॉरी, गांधी ये, ठीक है।
महात्मा गांधी, तो क्विट इंडिया मूवमेंट भी था, सिविल डिसोबीडियंस भी था, खिलाफत भी था, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, सारे मूवमेंट इन्होंने। Kalibangan and Lothal are associated with Harappan, Indus Valley civilization से आ, ये एसोसिएटेड है, और इंडस वैली सिविलाइजेशन से ये एसोसिएटेड क्या है बेटा, हड़प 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 हड़प्पन सिविलाइजेशन या हड़प्पन कल्चर बोल सकते हैं, या हड़प्पन कल्चर। उसके बाद the sorry which of the first Rajput state acknowledge Mughal monarchy, तो बेटा आमेर था, अपनी बेटी दे दी थी, ठीक है, आमेर। उसके बाद देखें, क्योंकि उनका नाम हरकाबाई था, जिनको जिनसे शादी अकबर की हुई थी। Tolerance and social equality, no one is above by anyone, कोई किसी से बड़ा नहीं है, हर कोई बराबर में ही। सबसे पहले दर्स इस्लाम ने दिया बेटा, ठीक है। गुलाम को आका पर फौकियत नहीं, आका को गुलाम पर फौकियत नहीं, काले को गोरे पर नहीं, गोरे को काले पर नहीं, मर्द को औरत पे नहीं, औरत को मर्द पर नहीं। ये सबसे पहले कहने वाले शख्स इस्लाम था, इसीलिए। और इस्लाम ने ये वाहिद कंसेप्ट दिया, ये सोचा भी नहीं जा सकता था, इट्स बियॉन्ड दी, जैसे कहते हैं ना, ये अक्ल के खिलाफ था कि कोई गुलाम भी बादशाह बन सकता है, लेकिन मुसलमानों ने खाली गुलाम बादशाह नहीं बनाया, बल्कि एक पूरी डायनेस्टी गुलामों की बनाई, जिसको हम स्लेव डायनेस्टी कहते हैं। तो जाहिर सी बात है वो मजहब कौन सा इस्लाम है। जस्ट अ सेकेंड, मैं इसको थोड़ा सा कम कर दूँ, एक minute. Famous Urdu famous Urdu poet है, हाँ ठीक है, उर्दू और Persian. Mir Khusro was a disciple of, अभी बता चुका हूं बेटा, निजामुद्दीन औलिया। उसके बाद Bhakti and Sufi movement in India started बेटा इलेवेंथ सेंचुरी या ट्वेल्थ सेंचुरी, इलेवन बल्कि ट्वेल्थ सेंचुरी कर लो, क्योंकि 1192 में ही मोहम्मद गौरी को पृथ्वीराज चौहान ने हराया, पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गौरी ने हराया, तो उसी वजह से फिर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हिंदुस्तान तशरीफ लाए अजमेर की सरजमीन पे। मीर तकी मीर बेटा दिल्ली के शायर थे, बड़े मशहूर ज़माना शायर, बहुत गरीबी में इनकी ज़िंदगी गुजरी है, लेकिन गालिब जैसा अना वाला शख्स जिसके अंदर अनानियत भरी पड़ी, वो भी कहता है रेख थी कि तुम अकेले उस्ताद नहीं गालिब, कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था। ये जब शेर उसने सुना था ना, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने, बाग तो सारा जाने है। तो ये मतलब शोराए आफाक कलाम था ये, किसका? मीर तकी मीर का। इसको जब गालिब ने सुना तो कहा भाई बड़ा ज़बरदस्त कलाम है, ये किसका है? तो गालिब को बताया गया कि ये मीर तकी मीर का है जो दिल्ली के शायर थे। तो बेसाख्ता गालिब वहीं पर कह उठे कि रेख्ती के तुम अकेले उस्ताद नहीं गालिब, कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था। तो जब गालिब किसी का लोहा मान रहा है ना, वो भी शायरी के अंदर, तो भाई समझ लो कि उसके अंदर कुछ तो मौजूद है। तो वो कौन थे? मीर तकी मीर थे, बहुत ही ज़बरदस्त, जिसे कहते हैं ना उर्दू दा, उर्दू क्या है ये बताया ही मीर तकी मीर ने, ठीक है। उसके बाद which architecture do all the Mughal buildings represent, तो बेटा Indo Islamic architecture. In Islamic calendar new year begins with the, बेटा आप सबको पता है मुहर्रम। अ ग्रेट वॉरियर भी था, एडमिनिस्ट्रेटर भी था, पोइट भी था, एक वक्त में सारे काम करता था, तो अब्दुल रहीम खान खाना था।
उसके बाद इन विच लैंग्वेज मुंशी प्रेमचंद, अभी आपको बता चुका हूं, Hindi Urdu. Who establish MAO college, तो सर सैयद अहमद खान, जो बाद में फिर 1920 में aligarh muslim university बनी। द श्राइन ऑफ सूफी संत, हाँ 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 अभी बता चुका हूं क्या कि सूफी संत एक थे अकबर के जमाने में, शेख सलीम चिश्ती, जिनकी जो टॉम्ब है वो कहाँ है बेटा? फतेहपुर अजमेर में। किसकी है? ख्वाजा कुतुबुद्दीन ख्वाजा कुतुब सॉरी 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 ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी। दिल्ली ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी और ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया। आगरा टॉम्ब ऑफ अकबर सिकंदरा में है। और शाहजहां का तो है ही ताजमहल, उसके अंदर ही वो जनाब आराम फरमा रहे हैं अभी तक। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, किसने लिखी? अल्लामा इकबाल। थर्ड कैलिफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कौन? हजरत उस्मान गनी, ये थर्ड थे। फर्स्ट कौन थे? हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सेकंड सैयदना उमर, थर्ड सैयदना Usman and the fourth one is Hazrat Sayyidina Ali. The festival celebrated immediately after the month of Ramzan, क्या? ईद उल फित्र, सबको चांद का इंतजार होता है। राजा राम मोहन रॉय, ये फाउंड किया था उन्होंने 1828 में ब्रह्मो समाज, ठीक है। होलीएस्ट श्राइन किसकी है, कौन सी है? मक्का। बेटा इसमें जमजम भी मौजूद है, बैतुल्लाह अल्लाह का घर भी मौजूद है, मकाम इब्राहिम भी मौजूद है, सफा मरवा भी मौजूद है। मदीने में क्या क्या है? जन्नतुल बकी है, हुजूर का रोज़ा है जिसको गुम्बद खजरा कहा जाता है, मस्जिद नबवी शरीफ है, ये सारी चीज़ें मदीना मुनव्वरा में है। करबला, बगदाद, उसके बाद ये दोनों ऑप्शंस आपको ऊपर बता चुका हूं इसमें क्या क्या है। In which language did poet Raghupati Sahay, जिनको फिराक गोरखपुरी भी कहा जाता है, तो बेटा मेन जबान इनकी कौन सी थी? उर्दू थी। अमीर खुसरो किसके डिसिपाइल हैं? ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के। नेम ऑफ बिस्मिल्लाह खान, तो बेटा इनका बिस्मिल्लाह खान का म्यूजिक में बड़ा ज्यादा रोल है, इंडियन म्यूजिशियन के नाम से जाने जाते हैं। Sir Syed Ahmad Khan establish M A O college, तो बेटा कब किया था? 1875 में किया था। और which Muslim ruler use to earn money by writing copies, तो बेटा नाम है औरंगजेब आलमगीर। और फिर इन्होंने एक किताब भी लिखी, लिखते चले, फतावाए आलमगीरिया। यह हनफी स्कूल ऑफ फिक्ह की सबसे मोतबर किताब है हिंदुस्तान में जो सबसे पहले लिखी गई। आपके 100 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह मैं आपको इंडियन पॉलिटी पढ़ाऊंगा, आप सब हाजिर रहें, ठीक है। जज़ाकल्लाहु खैर।